आज हम बनाएँगे बैंगन और आलू की सब्ज़ी। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी। कलरफुल तो है ही, हर कलर का सब्ज़ी हमें खाना चाहिए तो इसलिए मैं सब्ज़ियाँ बनाती रहती हूँ। अगर आपको कलरफुल सब्ज़ियाँ हैं खाना तो मेरे ही चैनल पे आना। तो हम बैंगन ले लेंगे और बैंगन को इस तरह से तीन टुकड़ों में काट के फिर इस तरह से पतले पतले एक बैंगन, एक साइड का तीन मतलब काट के मतलब छः छः टुकड़े में काट लेंगे। अगर बैंगन बहुत पतला है तो दो टुकड़े करके रखेंगे हम और इस तरह से हम सारे बैंगन को काट लेंगे अपने। अगर हम दो लो, दो लोगों के लिए बना रहे हैं तो लगभग ढाई सौ ग्राम बैंगन का बनाएँगे। अब मैंने इसमें एक बड़ा सा प्याज ले लिया। प्याज को भी हम काट लेंगे पतले पतले स्लाइस में, जिस जिस तरह से हम सब्ज़ी में रोज़ाना वाली सब्ज़ी के लिए प्याज काटते हैं उस तरह से हम प्याज काट लेंगे। और इसका जो ये पेड़ निकल जाता है इस टाइम में तो उसको हम नहीं फेंकेंगे क्योंकि वो तो बिकता ही है सब्ज़ी में डालने के लिए। तो इसको मैं अच्छे से साफ़ करके इसको भी डाल दूँगी साथ में, प्याज के साथ। इन सब चीज़ों से ही सब्ज़ी का स्वाद जो होता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो एक छोटा सा प्याज मैंने और ले लिया, मुझे काटने के बाद लगा कि एक प्याज छोटा है तो मैंने एक प्याज और ले लिया। और मैंने आलू उबलने के लिए रख दिए एक प्रेशर कुकर में, आलू मेरा उबल गया। अब मैं एक कढ़ाई ले ली, अब मैं इसमें सरसों का तेल डालूँगी। बिहार के सब्ज़ी में जब तक सरसों का तेल नहीं बनता है तो सब सब्ज़ी बनता ही नहीं है बिना सरसों के तेल का। और फिर तेज़पत्ता तो है ही, तेज़पत्ता को क्या बोले, महाराजा, सब्जियों का राजा, <laughs> तेज़पत्ता और सरसों का तेल और ये हींग। और साथ में हम डालेंगे पचफोड़ना। पचफोड़ना Aalu Baigan Ki Sabji में भी डलता है, जिसमें भी हींग पड़ता है तो उसमें हम पचफोड़ना डालते हैं, तो ऐसा है। और पचफोड़ना डाल दिया मैंने। अब इसमें हम प्याज डाल देंगे और इसको ब्राउन कर लेंगे। बहुत ही ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा कुक कर लेना है। फिर इसमें हम बैंगन डाल देंगे तो बैंगन के साथ ही प्याज भी कुक हो जाएगा। मेरा प्याज हो गया, आप देख सकते हैं, बहुत ब्राउन नहीं किया मैंने, बस दो एक मिनट के लिए रोस्ट कर लिया था मैंने। और इसमें हम डाल देंगे बैंगन। बैंगन को हम हाई फ्लेम पे ही भुनेंगे, रोस्ट करेंगे। बैंगन को हमेशा हाई फ्लेम पे ही पकाना चाहिए, नहीं तो फिर वो क्या बोलते हैं उसको, क्या हो जाता है बैंगन का अगर हम हाई फ्लेम पे ना कुक करें तो हम्म? सूख सा जाता है ना, हाँ सूख जाता है। तो ऐसा बचपन में सुना था, मम्मी बोलती थी कि हाँ बैंगन को हाई फ्लेम पे ही पकाना है। अब मैं मसाला तैयार कर लूँगी। काली मिर्च, जीरा और लहसुन, पाँच छः कलियाँ लहसुन की डाल के मैं इसको मिक्सी में चला लूँगी। तो यही मसाला पड़ेगा। लहसुन के छिलके मैंने नहीं हटाए, बिल्कुल अच्छे से क्लीन नहीं किए हैं, धो के वॉश करके ड्राई करके ही रखती हूँ मैं लहसुन को। और इस तरह से छिलके के साथ मैं इसमें पीस लूँगी।
तो मेरा मसाला रेडी हो गया। आलू को भी मैं छील लूँगी। और इसमें हम बैंगन को दो मिनट तक रोस्ट करेंगे। उसके बाद हम आलू डाल देंगे। आलू को हम तोड़ के डालेंगे, काट के नहीं डालेंगे। हाथ से पुश करेंगे, दबाएँगे और दो से तीन टुकड़ों में एक आलू को तोड़ते हुए सब्ज़ी में डाल देंगे। सब फटाफट काम होता है तो बहुत टाइम नहीं लगता है सब्ज़ी बनने में। बीस से पच्चीस मिनट काफ़ी होता है सब्ज़ी को काटने से लेके सब्ज़ी बनाने तक पूरा तैयारी करने के बाद भी बीस से पच्चीस मिनट में मेरा सब्ज़ी बन जाता है। अब मैंने जो मसाला पीसे थे, काली मिर्च और जीरा वाली, वो डाल दिए। अब उसमें मैं पानी डाल के उसको सेक करूँगी। उसके होल पे हाथ रख के मैंने सेक कर लिया। अब मैं ये पानी डाल दूँगी। इसी से मैं इसको रोस्ट करूँगी, जो मसाला को हम भूनेंगे अच्छे से ब्राउन होने तक। तो इस पानी के साथ, मसाला के पानी के साथ भून लेंगे। अब साथ में हम नमक भी डाल देंगे। मुझे टमाटर नहीं डालना है, नहीं तो अभी सब टमाटर भी हम साथ में डाल देते पर मैं आज टमाटर के साथ नहीं बना रही हूँ। आज मैं कुछ अलग ही डाल रही हूँ। मैं आज आम डाल रही हूँ, कच्चे आम मेरे पास बचे हुए थे तो कच्चे आम में डाल गई हूँ, क्योंकि अगर आम का सीज़न होता है तो इस सब्ज़ी को बिहार में आम के साथ बनाई जाती है, क्योंकि आम के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये। तो मेरे पास अभी आम था तो मैं आम डाल दी। आधा से थोड़ा सा कम आम डाली हूँ, साथ में गुठली भी डाल दी। गुठली को खाने टाइम में साइड कर लेंगे। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से अगर आप रोटी के साथ खाना है तो पानी कम डालें, और अगर आपको चावल के साथ खाना है तो थोड़ा सा रख लें। आलू उबला हुआ है तो रस आपका गाढ़ा ही रहेगा, पतला नहीं होगा। ग्रेवी वाली सब्ज़ी ही बनेगी। बॉयल्ड आलू के साथ जब भी हम सब्ज़ी बनाते हैं तो वो सब्ज़ी ग्रेवी वाली ही बनती है। इसको हम पाँच मिनट पकाएँगे और सब्ज़ी मेरा कुक हो जाएगा, क्योंकि आलू बैंगन सब कुक हो चुका है, बस मसाला और पानी को कुक करना है तो पाँच सात मिनट में मेरा सब्ज़ी रेडी हो जाएगा। इसको पाँच मिनट के लिए मैं ढक दूँगी। सब्ज़ी देख सकते हैं रेडी हो गया है। अब चलते हैं lunch पैक करते हैं। ये मैंने lunch के लिए सब्ज़ी बनाई है, सुबह सुबह फटाफट जल्दी जल्दी ये बनाई है। रोटी पे मैं मैं घी लगाऊँगी, सूखी <laughs> रोटी गर्म है तो मैंने घी उस पर लगा दिया तो लग गया। अब मैं सब्ज़ी, रोटी <laughs> मैं अपना घी का बर्तन रखने चली गई। अब दही दही मेरा फ्रेश है, इसलिए मैं इसमें कुछ भी नहीं डालूँगी, रायता नहीं बनाऊँगी इसका। फ्रेश दही हम ऐसे ही खाते हैं चीनी के साथ। तो आज का lunch मेरा रेडी हो गया, रोटी, सब्ज़ी और दही। हमेशा की तरह पहले सब्ज़ी, रोटी, फिर दही, ताकि दही गर्म ना हो। और ये है प्याज और हरी हरी मिर्च। आज का lunch रेडी हो गया। एक बार इसको ट्राई करें और देखें कैसा बनता है। सब्ज़ी बहुत ही अच्छा बनेगा। रोज़ाना के खाने वाली सब्ज़ी में ये सब सब्ज़ियाँ बहुत ही हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है और फटाफट बनता है। तो इसको बनाया करें lunch में, बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनेगा आपका। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दिया करें।